हमें लग, हमें पता है कि हमारे लोगों ने पांच हजार साल तक गुलामी की है, आगे इंडिया पीछे झाड़ू बांध के। आज भी हम जो है मूछों के लिए मार दिए जाते हैं, पानी के लिए मार दिए जाते हैं, और बलात्कार करना बहुत आम बात है। तो आप ये सोचते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट अगर ये बोल देगा तो हम मान लेंगे? देखिए, कब तक भारत का जो मुस्लिम है सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं बनेगा? कब तक हाई कोर्ट में नहीं बनेगा? क्या सिर्फ ये कि नहीं नहीं ये तो बांग्लादेशी है, ये पाकिस्तानी है, और ये दाढ़ी वाले हैं, ये कुर्ते वाले हैं, और ये आतंकवादी है, ये उग्रवादी है, बस। फूट डालो शासन करो। भारत के अंदर जो चार वर्ण बने वो इन्हीं लोगों ने बनाए ताकि वर्ण व्यवस्था बनाए रखे। इन्हीं लोगों ने ऊंच नीच बनाई, इन्हीं लोगों ने जाति बनाई, इन्हीं लोगों ने कास्ट बनाई, इन्हीं लोगों ने भेदभाव किया, इन्हीं लोगों ने सारी चीजें गैर बराबरी की बनाई। और मनुस्मृति जैसे ग्रंथ लिख दिया जिसके अंदर ये बताया गया कि भाई अगर कोई शूद्र या अछूत स्लोगन बोलता तो जबान काट दो, कोई अगर वो श्लोक सुनता है तो उसके कानों में सरिया डाल दो या तेल डाल दो। तो ये चीजें हुई। अब ये जो फूट डालो शासन करने की नीति है वो किस लिए लागू हुई? सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि आरक्षण का फायदा सिर्फ कुछ विशेष वर्ग ले रहे हैं और आज आरक्षण के अंदर जो है सब क्लासिफिकेशन होना चाहिए, वर्गीकरण होना चाहिए। और वर्गीकरण इस प्रकार होना चाहिए कि हम उसको चार या पांच भागों में डिवाइड करेंगे और उसके बाद जो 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 जिस क्लास का रिप्रेजेंटेशन नहीं हो पाया उस क्लास को रिप्रेजेंटेशन देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा। सवाल यह है कि क्या सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर है? आप एक बहुत अच्छी तरीके से एक बात समझ पाएंगे। कभी आपने बाबरी मस्जिद या अयोध्या कांड का नाम सुना है? सॉरी, अयोध्या का नाम सुना है? एक पिटीशन फाइल होती है जिसके अंदर ये डिक्लेयर करना होता है, सूट फॉर डिक्लेरेशन, कि भाई ये बता दो ये बाबरी मस्जिद था या राम मंदिर था पहले। क्या बाबरी मस्जिद को तोड़ के वहां राम मंदिर बनाया गया या राम मंदिर पहले से ही वहां मौजूद था? ये पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट गया, फिर हाई कोर्ट गया, फिर सुप्रीम कोर्ट आया। सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया कि भाई ये हिस्सा तो बाबरी मस्जिद के लिए दे दिया जाए और ये हिस्सा राम मंदिर के लिए दे दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट के सामने सवाल ये था, सुप्रीम कोर्ट को डिसाइड करना था suit for declaration. Supreme court को यह तथ्य डिसाइड करना था कि क्या वहां पर पहले बाबरी मस्जिद थी या राम मंदिर था। सुप्रीम कोर्ट ने उसे डिसाइड नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने सूट फॉर डिक्लेरेशन को सूट फॉर पार्टीशन बना दिया। सूट फॉर पार्टीशन कैसे बना दिया कि भाई ये हिस्सा आप रख लो और ये हिस्सा आप रख लो, एक ट्रस्ट बना दो। क्या ये सही न्याय है? मैं आपको एक बात बताऊं, सुप्रीम कोर्ट डिसीजन तो दे रहा पर जस्टिस नहीं दे रहा। यहां पर डिसीजन और जस्टिस में अंतर, अंतर है। अब जैसे कि अब शेड्यूल कास्ट के साथ किया कि भाई आ, हम जो है वर्गीकरण कर देते हैं। आप आप सवाल पूछिए वर्गीकरण से नुकसान क्या? वर्गीकरण से नुकसान यह है कि आज तक शेड्यूल कास्ट का बैकलॉग नहीं भरा गया किसी भी जाति का, और आप उसमें दो फाड़ करने का काम कर रहे हैं। मुझे एक बात बताओ, भारत का एक मुसलमान है जो आजादी के समय 600 रियासतों का राजा था, सरकारी नौकरियों में 25% था। भारत का पूरा क्रिमिनल लॉ, उत्तर भारत का पूरा क्रिमिनल लॉ अरबी, फारसी, उर्दू पे डिपेंड था। सारा जो जो आपराधिक मुकदमे होते थे, जो जितने भी आपराधिक कार्रवाई होती थी, वो सारी की सारी जो है उर्दू, अरबी, फारसी में होती थी और उसमें जो है मुसलमान एक्सपर्ट था। तो इन्होंने क्या का, क्या काम किया कि इसे इंग्लिश में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। क्या सुप्रीम कोर्ट जनरल कैटेगरी में भी वर्गीकरण करेगा? क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर जनरल कैटेगरी की 50 सीटें निकली है तो 10 सीट उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, जैन सभी वर्गों के लिए क्या सुप्रीम कोर्ट इसे निर्धारित करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि ईडब्ल्यूएस के अंदर वो नहीं करेगा, क्योंकि इन दोनों कैटेगरी में सिर्फ एक विशेष वर्ग का कब्जा करना है। अब आ जाओ शेड्यूल कास्ट लिस्ट के बारे में कि भाई उसके फायदे क्या, नुकसान किया। देखिए, एक वर्ग जो है वो ये कह रहा है कि इससे निचले लोगों को फायदा होगा शेड्यूल कास्ट के, ये निचले लोगों को फायदा नहीं होगा,
पर यही तो समझाया जा रहा है वर्गीकरण से जो लोग अभी भी रह रहे हैं,
वो पीछे ही रह जाएंगे।
तो आप आप क्यों चाहते हैं कि पीछे रहें?
नहीं नहीं, हम तो चाहते हैं वो आए, हम तो ये चाहते हैं कि आप रिजर्वेशन की कैटेगरी बढ़ा दीजिए ना।
तो फिर भी तो ऊपर वाले लोग ही लेंगे। यही तो बात है कि जो वर्गीकरण करके उनका मानना यह है कि वर्गीकरण करा जाएगा तो जो ऊपर के लोग हैं उनसे निकाल उनको निकाला जाएगा उससे, तो उसकी जो सीटें बचेंगी उनका लाभ उनके नीचे वाले लेंगे।
नहीं, अच्छा चलो, हम्म, आपको ये थ्योरी किस डाटा के आधार पर लगती है? क्या सुप्रीम कोर्ट के सामने कोई डाटा था? क्या सुप...
तो सरकारें तैयार करेंगी, राज्य की सरकार।
न, नहीं, मुझे एक बात बताओ, क्या सुप्रीम कोर्ट लॉ बना सकता है? क्या सुप्रीम कोर्ट के साथ जज बैठ के?
पर सुप्रीम कोर्ट सुझाव तो दे सकता, सुझाव
नहीं नहीं, मेरी बात सुनिए, Supreme Court is not law making agency.
हम्म
सुनो, जब अयोध्या मामले का जो रिजल्ट आया है, हो सकता है कि मुस्लिम ना बोले परंतु वो जो डिसीजन है वो कानूनी रूप से सही नहीं था। दूसरी बात, हाँ बिल्कुल कई डिसीजन रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के जो कानूनी रूप से ठीक नहीं रहे।
सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है।
भैया देखो, एक बात सुनिए, Supreme Court is not supreme in India, only parliament and the constitution of India is the supreme, ठीक है। दूसरी बात, आप मुझे एक बात बताइए, शेड्यूल कास्ट का मुद्दा, शेड्यूल कास्ट की सुनवाई नहीं है, शेड्यूल कास्ट की कितनी जातियों का आपने रिप्रेजेंटेशन दे दिया क्या? अब आप कहते हो वर्गीकरण से एक वर्ग को फायदा होगा, तो ठीक है। मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट और सबसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि जो समाज का सबसे निचला तबका है उसके तबके को आप सुप्रीम कोर्ट में जज बनाइए।
हम्म
यह कहां लिखा हुआ है कि कॉलेजियम में जिसका बाप जज होगा, जिसका दादा जज होगा, उसका बेटा पोता और वही सिर्फ 300 परिवार ही हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जज बनेंगे, कहां लिखा हुआ है? दूसरी बात, हमारे लिए कानून बनाने के लिए पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में इस वक्त 800 सांसद है, और आप कहते हो कि सुप्रीम कोर्ट सुझाव देगा। अच्छा, तो आ, एक जस्टिस ने यह कहा कि भारत का जो आ, राज है वो मनुस्मृति और गीता के हिसाब से होना चाहिए।
पता है आपको ये बात? आरक्षण वाले मुद्दे में ये बात निकल के आई है कि भारत को जो है रामचरितमानस और गीता से जो है सुझाव लेने चाहिए। तो जी मैं तो नहीं लूंगा, मैं तो अगर रामचरितमानस से लूंगा, गीता से लूंगा, तो मैं कुरान से भी लूंगा, मैं बाइबल से भी लूंगा, मैं गुरु ग्रंथ साहिब से भी लूंगा, मैं बुद्धा एंड धम्मा से भी लूंगा। परंतु ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक विशेष वर्ग की। मुझे एक बात बताओ, पार्लियामेंट का उद्घाटन हुआ, पूरे भारत से पंडित बुलाए गए, आपको कोई मौलवी नजर आया वहां पर? क्या कोई बौद्ध भिक्खु नजर आया कोई वहां पर? क्या कोई पारसी नजर आया? कोई पादरी नजर आया? कोई नजर आया आपको? कल सुप्रीम कोर्ट कहते हैं नहीं जी नहीं है तो बिल्कुल ठीक है, तो नहीं ऐसा नहीं है। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट के जो सात जजेस हैं, जो अच्छा एक बात बताएं, ये कहते हैं जिसने रिजर्वेशन का एक बार फायदा ले लिया दोबारा नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। तो हम ये कहते हैं कि जिसका बाप एक बार जज बन गया उसके बेटे को जज नहीं बनना चाहिए, जिसके पास एक कोठी हो गई उसके बाद दूसरी कोठी नहीं होनी चाहिए, जिसके बाप दादा आईएएस आईपीएस रहे हैं जनरल में भी, उनको दोबारा नौकरी नहीं मिलना चाहिए। ये क्राइटेरिया आप लागू क्यों करते हो इस पर, सिर्फ शेड्यूल कास्ट पे? आप मुझे बताएं ना, भारत के अंदर मुस्लिम नौकरियों में से क्यों गायब हो गया? पच्चीस से एक परसेंट भी क्यों नहीं रहा? आपने सवाल पूछा क्योंकि आप लोगों के अंदर डर है, आपको लगता है कि हमें नौकरी नहीं चाहिए। हमें लग, हमें पता है कि हमारे लोगों ने पांच हजार साल तक गुलामी की है, आगे इंडिया पीछे झाड़ू बांध के। आज भी हम जो है मूछों के लिए मार दिए जाते हैं, पानी के लिए मार दिए जाते हैं, और बलात्कार करना बहुत आम बात है। तो आप ये सोचते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट अगर ये बोल देगा तो हम मान लेंगे? देखिए देखिए एक एक बात सुनिए, अगर सुप्रीम कोर्ट ये गारंटी दे दे कि जो दूसरा वर्ग है उसे वो नौकरी पे रख लेगा, तो यकीन मानिए हम सुप्रीम कोर्ट का तहे दिल से स्वागत करेंगे, इस डिसीजन का स्वागत करेंगे।
हिस्सेदारी लेने का।
परंतु ये फूट डालो और राज करो की नीति है। अब आप एक बात बताइए, जनरल कैटेगरी में वर्गीकरण क्यों नहीं हो सकता? क्यों मुस्लिम जो है, क्या भारत का मुस्लिम जनरल कैटेगरी में और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में क्यों नहीं आ सकता, ये बताए ना भाई। बीस करोड़ तो होंगे, पच्चीस करोड़ तो होंगे, यानी दस पंद्रह परसेंट तो होंगे। क्या जो पचास परसेंट की जो कैटेगरी है आप क्यों फिट नहीं कर सकते? कब तक भारत का जो मुस्लिम है सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं बनेगा? कब तक हाई कोर्ट में नहीं बनेगा? क्या सिर्फ ये कि नहीं नहीं ये तो बांग्लादेशी है, ये पाकिस्तानी है, और ये दाढ़ी वाले हैं, ये कुर्ते वाले हैं, और ये आतंकवादी है, ये उग्रवादी है, बस। अब आप कहते हैं कि मुस्लिम मुस्लिम अलग है और जो है शेड्यूल कास्ट अलग है। जिस दिन सच्चर कमेटी की रिपोर्ट पढ़ोगे ना, जो पांच हजार साल में इन्होंने शेड्यूल कास्ट के साथ किया, वो पचास साल में इन्होंने मुस्लिमों के साथ कर दिया। और यकीन मानिए कि दो फाड़ करके समाज को तोड़ के आज जो लड़ाई क्या है, आज सबको लगता है कि ये साले दलित मुस्लिम एक साथ हो गए, ये जरूर कुछ ना कुछ जो है उल्टी सीधे कर्म करेंगे। क्या इन्हें पेट में दर्द है कि ये शेड्यूल कास्ट जो है आज बांग्लादेश के मुद्दे पे नहीं लड़ रहे, आरक्षण के मुद्दे पर लड़ रहे। तो इन्हें किस काम में उलझा दो बांग्लादेश के, अरे नहीं उलझेंगे हम। रही बात भारत बंद की, जिस वर्ग की हमारी आपस की लड़ाई है, हमारे भाई हैं, बैठ के निपट लेंगे। वो अगर नहीं करने देना चाहते तो हम भी बोल देंगे ठीक है नहीं करेंगे। परंतु मुझे बताओ कब तक, क्या सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है? क्या सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पे संज्ञान लिया? मुझे एक बात बताओ, मोदी और माल्या भारत छोड़ के भाग जाते हैं, मोदी और माल्या भारत छोड़ के भाग जाते हैं और करोड़ों अरबों रुपए लेके भाग जाते हैं। भैया कितने मुस्लिम भाग गए हैं भारत से, कितने शेड्यूल कास्ट भाग गए हैं भारत से? यकीन मानिए, खुल के कह रहा हूं आपके चैनल से, अगर अंबानी जितना पैसा कोई मुस्लिम भारत के अंदर कर देता है ना, तो उसकी सात पीढ़ियों पीढ़ियों को बर्बाद कर देते हैं और कहते हैं इसके पास जो है दो नंबर का पैसा है, क्योंकि मुस्लिमों के पास जो पैसा इन्हें दिखता है वो दो नंबर का दिखता है, परंतु नॉन मुस्लिम के पास जो पैसा है वो उसकी मेरिट है। काहे की मेरिट? अरे भाई ताजमहल, ताजमहल इनका और लाल किला इनका, पूरे भारत के अंदर इनकी, लेकिन आज जो है सिर्फ छोटी छोटी झुग्गियां मिलेंगी, छोटी छोटी झुग्गियां मिलेंगी। अब ये कहें कि नहीं नहीं भैया वक्फ का जो है, हम एक वक्फ का लॉ ला रहे हैं और वक्फ के लॉ में ये होगा कि मुस्लिमों की जगह नॉन मुस्लिम को हम ले आएंगे, क्या मुस्लिम समाज इस बात को एक्सेप्ट करेगा? तो हम नहीं कर रहे। रही बात कि भाई शेड्यूल कास्ट का एक तबका जो विरोध कर रहा है, विरोध कुछ नहीं कर रहा, हमारे आपस की लड़ाई है। रिजर्वेशन हम अपने भाइयों को भी दिलवाएंगे, खुद भी दिलेंगे, क्योंकि रिजर्वेशन किसी के बाप की प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है। रिजर्वेशन हमारा संवैधानिक अधिकार है। जो चीज <coughs> कॉन्स्टिट्यूट असेंबली ने बनाई, जो चीज पार्लियामेंट ने बनाई, जो चीज संविधान ने दी, उसे सुप्रीम कोर्ट के पांच छह सात बारह तेरह चौदह पंद्रह जज नहीं बदल सकते, और अगर ये बदलेंगे तो हम खुल के उसकी मुखालफत करेंगे।